हिंदु धर में भगवान गडेश को बहुत ज़ादा शुभ माना जाता है कहा जाता है कोई भी काम को करने से पहले पहले भगवान गडेश का दीदार होता है गडेश महराज को सरप्रतम हमारे धर्मों में पूजा जाता है ऐसा कहा जाता है कि जो भी सत्चे मन से गडेश भगवान की पूजा करता है तो उसके सभी कलेश दूर हो जाते हैं और साथ ही भगवान गडेश उसको मन चाहाँ फल भी देते हैं लेकिन आपको बता दें अब ऐसा ही हम आपको एक ऐसे उपाय बताने वाले हैं जिनको आप अगर गुरुबार के दिन करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा फाइदा होगा, साथ ही आपके जीवन में बहुत कुछ गड़ेश भगवान हासिल कर देंगी, जिन्दगी का अहल लम्हा आपके लिए आसान हो होता हुआ नजर आएगा, तो चलिए आपको बताते हैं आखिर कौन से हैं वो आसान उपाय, जो गुरुबार के दिन करके आप बहुत जल्द माला माल बन सकते हैं, श्री गड़ेश को सिंदूर अतियंद प्रिय होता है, कहा जाता है, गुरुबार के दिन हल्दी मिश्रित सिंदूर उनके चरड़ों में रहने से मनुवांचित फल श्री गड़ेश मिलने लगता है, जल्द ही ऐसा करने से भगवान गड़ेश का अशिरवात जीवन में प्राप्त होने लगता है, वहीं गुरुबार के दिन 11 दूरवा यानि की घास की पत्या श्री गड़ेश की प सिंदू का भूग लगाएं, एक मोदग अपने पास रखा रहने दिन, दूसरा किसी गड़ेश मंदिर में चड़ा दें, साथ ही तीसरा किसी चार साल के बच्चे को दे दें और चौथा स्वैम खा लें, ऐसा करने से गड़ेश भगवान काफी ज़्यादा प्रिसन होते हैं और मनवान चितफल की प्राक्ति भी होती है और बहुत ज़्यादा लाभ होने लगता है, वहीं श्री गड़ेश को अपनी ताकत बनाना है, तो लाल गुड़हल का फूल उनकी सिर पर चड़ाएं और सूखने पर उसे पर्स में रख लें, यह आपकी हर्विपत्ती में ताक से आकाश की रिपार्ट